भाजपाइयों द्वारा राम मंदिर ट्रस्ट को महंगी जमीनें बेचकर करोड़ों का मुनाफा कमाया गया, चंदे की चोरी की गई। हमने देखा किस प्रकार से पांच मिनट में दो करोड़ रुपए की जमीन अठारह करोड़ में राम मंदिर ट्रस्ट को बेच दी गई और चंदे की चोरी कर ली गई, जो करोड़ों करोड़ों भारतीयों ने आस्था के प्रतीक भगवान श्री राम के भव्य निर्माण, भव्य मंदिर निर्माण के लिए दिया था। बीस लाख की जमीन ढाई करोड़ में राम मंदिर ट्रस्ट को बेच दी गई। साढ़े बारह सौ प्रतिशत मुनाफा मात्र उनासी दिन में कमा लिया गया और राम मंदिर ट्रस्ट के अंदर जो करोड़ों करोड़ों भारतीयों का चंदा है उसे लूट लिया गया। जो जमीन चार हजार रुपया आदित्यनाथ सरकार ने कलेक्टर रेट पर रखा है, उसे राम मंदिर निर्माण ट्रस्ट को अट्ठाईस हजार रुपया वर्ग मीटर के कलेक्टर रेट पर बेच डाला गया। राम मंदिर ट्रस्ट को न केवल निजी संपत्ति बल्कि सरकारी संपत्ति को निजी लोगों द्वारा बेच दिया गया और पैसा अर्जित कर लिया गया। और अब जो सनसनीखेज तीसरा खुलासा सामने आया है वो और चिंता का विषय है, और वो है कि राम मंदिर अयोध्या नगरी में मंदिर के चारों तरफ भाजपा के विधायकों, भाजपा के मेयर, भाजपा के आयोग के सदस्यों, भाजपा के इंफॉर्मेशन कमिश्नर्स और आदित्यनाथ सरकार के आला अफसरों द्वारा औने पौने संपत्ति अर्जित कर ली गई है।